जिन्दाबाद, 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 जिन्दाबाद कौंगरेस नेता तौकिर आलम को फिर से मिली बड़ी जिमेदारी तौकिर आलम बोले आदर्ण राहूल गांधी प्रयांका गांधी और मल्लीका खड़के सहब का कोटी कोटी धन्यवाद दरसल कटीहार डेलवे स्टेशन पर दिली से कटीहार पहुँचे कौंगरेस के राष्ट्सचीर तौकिर आलम के स्वागत के लिए कौंगरेस कारकरता गन स्वागत के लिए वहां पहुचे हुए थे उसके बाद उनके आवास पर एक बैठक आयोजित की गई बैठक में कॉंगरेश के राश्ची तवक्विर आलम को बधाय देने के लिए वहाँ पर लोगों का ताता लगा रहा इस दोवान तवक्विर आलम ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि मैं कभी सिमान चल के युवाओं के आवास को दबने नहीं दूँगा कॉंगरेश नेता तवक्विर आलम बोले की आदर ने राहूल गांधी प्रियांका गांधी और मलिका खड़ के अरजिन शाहाब को मैं कोटी कोटी धन्यवाद देता हूं क्योंकि उन्होंने दुबाड़ा हम पर भरोशा जता आया है और आगामी दिनों में चुनाओं में हम इंडिया गडवन्दन मिलकर चुनाओं लड़ेंगे और कॉंग्रेश को मजबूत करने का काम करेंगे देखे मैं तो सबसे पहले हमारे राष्ट नित्युत आला कमान का हमारे कॉंग्रेश के राष्ट अध्यक्ष मलेकारजुन खड़के जी सेपीसी चेपसन स्रिमति सोनिया गांधी जी हमारे नेता जन्नाएक आदरनी राहूल गांधी जी हमारे नेता शिर्मति प्रियंका गांधी जी का तहे दिल से केसी वेनु गुपाल जी जो संगठन महा सचीव है सबका और तमाम कॉंग्रेश के आला कमान नेताओं का शिश नित्तुत का दिल से धन्नेवाद देते हैं पुन्य हम पे विश्वाज जताया है और पुन्य रास्टे सचीव बन की उपी का प्रभारी के रूप में दिखें ये तो संगठन का पद है और संगठन की जिम्मेदारी है उसको पिछले दो डाई साल से हम उत्तर प्रदेश में निभाते आये हैं कहीं ने कहीं उत्तर प्रदेश में जो चुनाव हुआ अब उस चुनाव में हम लोग मजबूती से लगे और पार्टी आला कमान ने फिर से समझा के इसको जिम्मेदाई रखनी चाहिए वो रखा लेकिन उसके साथ साथ जो महत्पून बात है कि आदर ने राहुल गांदी जिस मिशन को लेके चलने हैं श्रीमती प्रियंगा गांदी जी मलिक अर्जुन खड़गे जी जो हमारास्ट अध्यक्ष हैं जो तमाम दबे कुछले लोग जोनको हक हुकुक नहीं मिला हैं सिदारी नहीं मिला हैं तमाम पिषड़ा इलाका जिसकी बात हम लगातार उठाते हैं कोई कोई फैक्टी नहीं है सिलाके में कोई यहां पे लोग अच्छे पढ़ाई के लिए संस्था नहीं है इन्वस्टी एमियों के बन पाए उसके लिए फंड नहीं है कोई सेंट्र इन्वस्टी नहीं है तो यह तमाम जो चीजें हैं कहीं ने कहीं जब सिलाके के लोग को पार्टी में मुखा मिलता है तो ये बाद भी हम लोग मजबूती से रखते हैं और मजबूती से रखेंगे कि हमारे जब सरकार आएगी हमारे उपर में जब मजबूती मिलेगी ति इन तमाम मुद्दों को कही ने कही हल देने के लिए काम होगा और साथी साथ जो दूसरा चप्टर है यहां तो पूरे देश में आदर ने राहुल गांधी जी ने जो इसे कहा कि जाती जनगना होना चाहिए अव उस आधार पे कहिने कहीं आरक्षन की सिमाये तोड़नी चाहिए सब समाज जिनको हक हुकुक नहीं मिला उनको मिलना चाहिए यह जो समाजिक न्याइ भी आ गिया तो यह जो नौभी अनुसोची में डालना है उसको और अरक्षन को जो सिमा बढ़ाना है यह बढ़ा मुद्दा है जिसको लेके नितिश कुमार जी भाजपा कर लोग चुप है यह तो बोलते हैं कि हम लोग सम मिलके जाती जनगना कराए लेकिन उसके बाद जो कानुने दरजा देंगे और साथी साथ बिहार को स्टेटस जो स्पेशल स्टेटस दरजा देनी की बात है उसको लेके जो एक लड़ाई की बात है उसको लेके नितिश कुमार जो चुप हो जाते हैं और एक लॉली पॉप थमा के कुछ जो है रोड और कुछ बिजली की गोरेस पार्टी मागडबंद इंडिया कदब घंड सब्सक्राइब के साथ लड़ाइक को हम लोग जाई रखेंगे तव दर्जा मिलेगा तो यह है कि हम लोग जो जिम्मिदारी मिली है उत्रपरदेश के जहिसी बात इंचाज के रूप में वगाम है साति साथ बिहार पूर जहां समय चुनाव लड़ता हूं और तमाम लोग जो लोग तब ही कुछ ले लोग हैं जोनों के हक हुक नहीं मिला है उनकी आवाज को मजबूती देने हैं काम की जाएगी और लाके में कॉंग्रेस को मजबूती के लिए इंडिया ब्लोक को मजबूती के लिए हैं कि इसका में प्रेगा